एक एक करके करो इस पर जतिन वहाँ से अपने कमरे में चला जाता है और सास अंजली को काम की लिस्ट सुनाने लगती है सुबह पहले घर की सफाय कननी है फिर कपड़े धोने है साथ में खाना भी बनाना है एक की वैज़े से दूसरा का मरू कना नहीं चाहिए है जी ममी जी ठीक है ये कहकर अंजली अपने कमरे में चली जाती है अंजली ममी हमेशा बोलती थी गवहू आएगी तो उनका काम हलका होगा पर मुझे नहीं पता था कि वो काम हलका करने के जगण टाल ही देंगी कुछ नहीं होता, ये सब मैं अपने घर में भी तो करती थी, मुझे आदत है, कोई तिक्कत नहीं होगी ठीक है, पर अगर कुछ हो तो बता देना दोनों सुझाते हैं, और अगली सुबह से अंजली जल्दी उठके सास के बताए कामों में जुट जाती है जिसमें वो जैसे ही कपड़े धुने लगती है, तो सास बहां आ जाती है आरा सुनो, ये कपड़ा ऐसे नहीं धुलेंगे, सब को डिवाइड कर फिर एक-एक करके अलग-अलग धुने है क्या? एक ही कपड़ा अलग करके? एक बार में सुनाई नहीं देता क्या? वही बोला है मैंने, लग जाओ काम पर, है? सास की बात मानते हुए अंजली एक ही करके कपड़े धुना शुरू करती है, जिससे करते हुए आधा दिन बीच जाता है अरे रे, सुबह से कब तो पर होगी पता ही नहीं चला, अभी तो खाना भी बनाना है अंजली भागते हुए रसोय में जाती है, जहां उसकी सास पहले से ही उसे खड़ी बिलती है खाना बना लेना, देखो पहले पकोड़े तल दो और एक-एक पकोड़े अलग-अलग तलना, नहीं तो कोई कच्चा, कोई पक्का रह जाता है सास की हर बात में एक-एक की कहानी अंजली के समझ में नहीं आती, लेकिन फिर भी वो बिना कुछ बुले काम करती रहती है अगली सुबा फिर वही शुरू होता है, और सास एक बार फिर खाने के समय रसुई में आती है आज क्या बन रहा है है वो जती में भींडी की सबजी, रोटी और धनीय की चेक्वी बुली है, इसकी वही बना रही हूँ अरवा जिवा बढ़िया है, पर भिंडी एक-एक करके धोना, फिर टोवेल से पोच कर एक-एक करके ही काटना, साथी धनीय की पत्ती भी एक-एक करके ही धोना अरवा पर मम्मी जी अरवा क्या पर, सफाय का ध्यान रखना आता भी है या नहीं, है सास की बाते सुन अंजली हैरान रह जाती है, मैं तो सिर्फ सोचती थी, कि जान बुझकर मेरा काम बढ़ाने के लिए ये सब करती है, पर ये तो काम बढ़ाने के साथ परिशान भी करना चाहती है मैंने इनकी कौन से बहस खोल दी, जो इतनी दुश्मन ही निकाल रही है, अब क्या करूँ अब अंजली सास की बातों और हरकतों के बीच फस जाती है काम के लिए मना भी नहीं कर सकती, नहीं तो जाने कौन सा ड्रामा खड़ा करते पर अंजली, तुझी कुछ तो करना पड़ीगा इतनी तेर में जतिन भी वहाँ आ जाता है अरे कौन ड्रामा खड़ा कर रहा है और क्या करना पड़ेगा जतिन के बात सुन, अंजली सोच में पड़ जाती है इन्हें सच बताऊं या नहीं, पर अगर ये गुस्सा हो गए तो वैसे भी अपनी मां से बहुत प्यार करते हैं फिर उनके खिलाब कुछ सुन कैसे लेंगे अंजली ये सब सोची रही होती है कि जतिन फिर बोलता है अरे क्या हुआ, कहां खो गई अरे नहीं, कुछ नहीं, वो मैं टीवी सिरिल के बारे में सोच रही थी यहां और खौन ड्रामा करी का अरे तुम भी न, चलो मैं चलता हूँ इसके बाद कुछ दिनों तक अंजली सास को सबक सिखाने के लिए अलग-अलग प्लान सोचती रहती है पर उसे सास के एक-एक करके काम करवाने की आदत बंद करने का कोई तोड नहीं मिलता अगर ऐसे ही चलता रहा, तो कहीं मैं एक दिन अपने सिर के बालों को भी एक-एक करके सुलिशना ना शुरू कर दू पगली हो गई है क्या, अकेले में क्या बढ़-ढ़ किये जा रही हो, वैसे आज खाने में क्या है आलू की सब्जी तो फिर आलू को अच्छे से काट कर, उसके कटे हुए कपड़ों को एक-एक करके ही धोना है बिल्कुल, इससे कैसे भूल सकती हूँ, मेरी जी को जिंजॉल, अरा बात है कम-काम ज्यादा है अंजली एक बार फिर, सास के कहे अनुसार काम करने लग जाती है जिसमें सब्जी बनाते हुए, उसके दिमाग में एक आईडिया आता है और वो सास को आवाज लगाती है मम्मी जी, सुनिये जरा इधर तो आना अंजली की आवाज सुन, सास रसोय में आती है आरा क्या हुआ, क्यों गला फाड कर चिला रही हो कुछ नहीं, वो सुबह कपड़े दोनी की जल्दी में नहाई नहीं थी और अब शाम की पूजा भी करनी है, तो आप जरा सब्जी देखी लिजे न, तब तक मैं नहा कराती हूँ अंजली सास को रसोय में छोड़कर नहाने चली चाती है इसी तरह देखते देखते चार घंटे बेच जाते हैं, लेकिन अंजली बात्रूम से बाहरी नहीं निकलती, जिसे देख सास उसे आवाज लगाती है अरब आत्रूम नहीं समाधी लगा ली क्या, यहाँ सर्जेबन का धंडी भी हो गई, और अभी तक देरा नहाना खतम नहीं हुआ मम्मी जी, जैसे आप कहती है न, मैं वैसे ही एक-एक करके अपने बाल शैंपू कर रही हूँ तो अभी तीन घंडे ओ लगेंगे, तब तक काम और जतीन को खाना सव करना आप संभालने न इस तरह अपनी नहले पर बहु का दहला देख सास शौक्ट रह जाती है, जिसके बाद से घर में एक-एक करके करनी का आलाप बन दो जाता है